नमस्कार आप देख रहे हैं लाइट टुडे मैं हूँ आपके साथ है ना आज का दिन है खास क्यूंकि पाचवे चरण में उत्तर प्रदेश की 14 सीटों पर चुनाव हो रहे हैं लोगसभाच राव 2019 के पाचवे चरण में आज साथ राजियों की 51 लोगसभाच सीटों पर मदान हो रहा है इस चरण में जहां मोधी सरकार के कई मंत्रियों की किस्मत पर फैसला हो रहा है वहीं देश के सबसे बड़े राजनीतिक घराने की प्रतिष्टा भी धाव उपर लगी है सोनिया गांधी और राहुल गांधी से लेकर राजनात सिंग दिनेश्ट्रिवेदी के लोगसभाच शेत्रों में आज वोटिंग हो रही है पाँचवे चरण में उत्तिर प्रदेश की 14 और राजिस्थान की 12 सीटे भी शामिल है इसी दौरान आपको दिखाते हैं कुछ तस्वीरे स्मृति रानी की जो पोलिंग बूथ का जायजा लेने के लिए पहुँची हुई है अमेठी से प्रत्याशी हैं स्मृति रानी राहुल गांधी के विपक्ष में चनाव ले रही हैं स्मृति रानी इसी बीच पोलिंग बूथ का जायजा लेने पहुची हुई है बीजेपी प्रत्याशी स्मृति रानी अमेठी से अपनी किस्मत आजमा रहे हैं पिछने लोग सभ़ा चुनाव में भी अमेटी से लड़ी थी और कॉंग्रेस को जोरदार टकर दी थी और इस दौरान भी इस चुनाव में भी अमेटी से स्मृति एरानी वाधाई हो जबको वाधाई हो ग्यादार में उत्री हुई है पूरे पाथ सार स्मिती राणी ने चे तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं पश्चुमंगार, राजस्तान, उत्रपदेश, जमुकश्मी, जारखंड और बिहार की पांचवे चरण में आज साथ राज्यों की क्यावन लोग सभा सीटों पर मद्दान हो रहा है चरण में जहां मोदी सरकार के कई मंत्यों की किस्मत पर फैसला हो रहा है वहीं देश के सबसे बड़े राज्योंते घराने की प्रतिष्ठा भी दाव पलगी हुई है पांचवे चरण में उत्रप्रदेश की चौड़ा राजिस्थान की बारा पश्चुम बंगाल उमद्रप्रदेश की साथ साथ सीटों पर वोटिंग हो रहे हैं जबकि बिहार की पांच और जहारखंट की चार सीटों पर वोट डाले जा रहे हैं चमु कश्मीर के लद्दाक सीट और अरंतनाक सीट के लिए पुलवामा और शोपया जिलों में मद्दान हो रहा है छे तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं बेरकपुर जैपुर लखनओ राची पुलवामा सारन में मद्दान हो रहा है रजधानी लखनओ में मद्दान की गहमा गहमी के बीच कुछ चौकाने वाली खबरे सामने आई यह तस्वीरे आपको राच के इंटर कॉलिज की हैं जहां मद्दान के दिन करमचारियों की जगा छोटे छोटे छात्रों की ड्यूटी लगाई गई है गेट पर बच्चों से पहरेदारी कराई जा रही है उनसे लंच के पैकेट उठवाय जा रहे हैं यह वो बच्चे हैं जो अभी मद्दान करने की उम्र तक भी नहीं पहुँचे है लखनव से यह तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं राच्की एंटर कॉलिज की तस्वीरे है जहां पर मद्दान की व्यवस्था बनी हुई है लेकिन जो तस्वीरे आ रही हैं वो बेहत विचलित करने वाली तस्वीरे हैं क्योंकि वो बच्चे जो नाबालिक हैं जो वोटिंग करने की उम्र तक भी रही पहुचे हैं उन्हें डूटी पर लगा दिया गया है जो तस्वीरे लखना उससे सामने आ रही है बेहत विचलित करने वाली तस्वीरे हैं बच्चे चोटे चोटे डूटी पर लगे हुए हैं जी बिल्कुल जैसा कि आप तक्बीरों में लाइब तुटे के जर्सत देखते हैं जी आई सी निशाद जैने में छोटे चोटे बच्चे जो हाई स्कूल और इंटर के लड़ते बच्चे हैं जिनको सुगर साथ बचे से पहले डूटी लगाई गई है चुनाव आयोग की बड़ी खामी नजर आई है पहले चुनाव आयोग ने एबियम की कराबी का दंस जेली रहते उसके बाद ये कस्वीर चुनाव आयोग के दोस्का पर प्रस्चिन लगाता है उनसे डूटी में मतदाताओं को लाइन में लगाने की जा रही है साथ में ही गाडियों की दोस्का को भी देदने के लिए बोरी लिए उसके साथ साथ उनको लेंच पाइकर आया है जो वह बूट के अंदर जाके मतदान कराने वाले अधिकारियों को उनसे बटवाया जा रहा है ये प्रसाशन और चुनाव आयो के इस करेक्टर पर बड़ा प्रस्चिन लगाता है अधिकारी का कोई रियक्शन नहीं आया है जल से जल की चुनाव आयो के सियलों पैस्वार लू से बात की जाए और उनसे पूचा जाए कि ये क्या है जिसकी वज़े से बच्चों को चोटे-चोटे बच्चों को आपने सुबर साथ बज़े जानकारियों के लिए आपका ब झाल